नवजात शिशु कई बार दूध पीते ही उल्टी कर देता है या दूध पिलाने के बाद वह पूरा दूध निकाल देता है। इसे देख न्यू मॉम परेशान हो जाती है। क्या शिशु में उल्टी होना सामान्य बात है? क्या इसके कारण हो सकते हैं? बार बार शिशु उल्टी कर रहा है तो क्या उपाय आपने करने चाहिए? ऐसे कई सारे सवाल माँ के मन में आने लगते हैं और उसकी चिंता बढ़ जाती है। चलिए आज हम इस वीडियो में इन सभी सवालों के जवाब जानेंगे। नमस्कार, मैं डॉक्टर संजीवनी शीतल टोंगसे SANJIVAN POSITIVE PARENTING में आप सभी का स्वागत करती हूँ। मैक्सिमम टाइम्स दूध पीते ही उल्टी कर देना यह नवजात शिशु में सामान्यतः देखा जाता है, मगर बच्चा यदि बार-बार उल्टी करता है तो यह फिर चिंता का विषय हो सकता है। जन्म के बाद स्टार्टिंग में कुछ दिन शिशु का शरीर दूध सक करके पचाने के लिए खुद को एडजस्ट करता है और इसी में कई बार दूध पीते ही बच्चे उल्टी कर देते हैं, मगर कभी-कभी बच्चों को अपच के कारण भी उल्टी हो सकती है। इसके अलावा अगर शिशु को सर्दी खांसी है तो भी उसे उल्टी हो सकती है। अगर शिशु को ज़रूरत से ज़्यादा दूध पिलाया जाए तो भी उसे उल्टी हो सकती है, या फिर शिशु को बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन हो जाए तो उल्टी के साथ-साथ दस्त और पेट के निचले हिस्से में दर्द की समस्या भी हो सकती है। पहले हमें इसे समझना आवश्यक है कि आपका शिशु दूध उलट रहा है या उसे उल्टी हो रही है। जब बच्चा दूध निकालता है तो यह अपने आप बिना किसी बल के मुंह के बाहर आ जाता है। शुरुआती महीनों में शिशु के फूड पाइप और पेट की मांसपेशियां पूरी तरह से विकसित नहीं होती है, या फिर शिशु दूध पीते हुए कभी-कभी हवा भी अंदर ले लेता है जो डकार के रूप में दूध बाहर निकलता है। ऐसे सिचुएशन में यह चिंता का विषय नहीं है। इसके अलावा जब शिशु उल्टी करता है और उसे उल्टी करते समय एकदम जोर लगाना पड़ता है और दूध बाहर निकलता है, इसके साथ वह रोता है और उल्टी की मात्रा भी अधिक होती है, तब यह चिंता का विषय हो सकता है। उल्टी में बलगम जैसा भी एक्सक्रीशन होता है तो आपको ऐसे में तुरंत डॉक्टर को दिखाना है। इसके अलावा अगर शिशु का मुंह सूख रहा है, उसे उल्टी के साथ-साथ बुखार या दस्त भी लगे हैं, या फिर दूध पीते समय वह मना कर रहा है, शिशु के पेट में गैस बन रही है, उसका पेट फूला हुआ नज़र आ रहा है, तो भी आपको तुरंत डॉक्टर को दिखाना है। यह तो हो गया उल्टी और उसके कारणों के बारे में। चलिए अब देखते हैं नवजात शिशु में यदि उल्टी हो रही है तो उसे ठीक कैसे किया जाए, कौन से घरेलू उपाय आप कर सकती है और कब आपको डॉक्टर को दिखाना है। कई बार नवजात शिशु में होने वाली उल्टियाँ अपने आप ठीक हो जाती है, लेकिन अगर ऐसा नहीं होता है तो शिशु को उल्टी के बाद आप ओ आर एस पिला सकती है।
आपको शिशु को थोड़ा-थोड़ा ओ आर एस का घोल पिलाना है। ओ आर एस शिशु की ऊर्जा की पूर्ति करने में मदद करता है। आप यह पानी बच्चे को थोड़े-थोड़े इंटरवल से पिला सकती है। फिर जब शिशु उल्टी करना बंद कर दे तो आपको थोड़ा-थोड़ा स्तनपान कराना है। यदि आपका शिशु छः महीने के ऊपर के आयु का है और वह ठोस आहार लेता है तो उसे उल्टी बंद होने के बाद हल्का आहार आपको देना है। उसे आप स्मैश किए हुए चावल के साथ थोड़ा दही मिलाकर खिला सकती है या फिर आप केला भी दे सकती है। अगर आपका शिशु छः महीने से अधिक आयु का है तो आप उसे उल्टी से राहत पाने के लिए इलायची का पानी भी पिला सकती है। एक छोटी इलायची को एक कप पानी में उबालें और उसे ठंडा करने के बाद थोड़ी-थोड़ी मात्रा में शिशु को पिलाएं। इलायची का पानी उल्टी को कम करने में मदद कर सकता है। इसके अलावा पौष्टिक आहार भी आपको शिशु को खिलाना है। शिशु को उल्टी के बाद पौष्टिक आहार देना बहुत महत्वपूर्ण है। धीरे-धीरे दूध पिलाने की कोशिश करें या यदि आप दूध को निकालने के लिए चिंतित हैं तो फिर शिशु को अन्य पौष्टिक खाद्य पदार्थ दें, जैसे कि छाछ, खीर, सूप या फलों की प्यूरी भी आप खिला सकती है। नवजात शिशु को उल्टी होने पर कुछ घरेलू उपाय आपकी मदद कर सकते हैं, लेकिन ध्यान दें कि यदि शिशु की हालत गंभीर हो रही है या यदि वह बहुत सुस्त हो गया है, दूध लेने के लिए मना कर रहा है, तो तुरंत आपको डॉक्टर को संपर्क करना है। ध्यान रखें, शिशु की उल्टी को रोकने के लिए अपने मन से कोई भी दवाई शिशु को ना दे। आपका शिशु बार-बार उल्टियाँ कर रहा है तो कुछ सावधानियाँ आपको बरतनी है, जैसे हमेशा शिशु को दूध पिलाने के बाद डकार अवश्य दिलाए। यदि आपका शिशु बोतल से दूध पीता है तो ध्यान दें कि निप्पल का छेद छोटा हो। फॉर्मूला मिल्क पिलाते समय बोतल की साफ सफाई पर उचित ध्यान आपको देना है। यदि आप ट्रैवलिंग में हैं और ट्रैवलिंग में शिशु बार-बार उल्टी कर रहा है तो बीच में थोड़ा रुक कर आपको शिशु को बाहर की खुली हवा में ले जाना है। यदि शिशु ठोस आहार लेता है तो ट्रैवलिंग के पहले ही उसे कुछ खिला दे। तो यह है वह घरेलू उपाय जो आप आजमा सकती है। साथ ही आप आपके पेरेंटिंग को और अच्छे से बेहतर बना सकती है। जी हाँ, आप जुड़ सकती है SANJIVAN POSITIVE PARENTING के साथ, जिसे आप घर बैठे ही सीख सकती है। इसे सीखने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी है, वहाँ पे जाके डाउनलोड करें SANJIVAN POSITIVE PARENTING ऐप और बनिए extraordinary parent of extraordinary baby. तो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, एंजॉय करें आपके पेरेंटिंग का हर क्षण SANJIVAN POSITIVE PARENTING के साथ। धन्यवाद।